दिन भर का आपने देखा दिन भर वोटिंग जैस जिस तरीके से चली और अभी जब शाम में आखरी दौर में कुछ बदलाओ दीखा और कैसा क्या लग रहा है कि पिछली बार के मुकाबले कुछ हवा बदली हुई दीख रही है या आपका क्या अकलन है अप पिछले बार के मुकाबले 12-13 प्रतिशत वोट जो है वो कम पड़ता हूं नजर आ रहा है और बात करें एक घंटे की तो उसमें बहुत जादा वोटिंग होती हुई नजर नहीं आई है क्या इसका असर किस पर पड़ेगा क्या महेश शर्मा जी दुबारा जीत पाएंगे नहीं जीत पाएंगे ये बात करते हैं के लोगों से सर वोटिंग पचेंटेज बहुत कम हुई है किस पर असर पड़ रहा है इसका देखो बीजेपी के अपोज में सारी वोटिंग गई है यहां के लोग नहीं चाहते हैं महेश सर्मा दुबारा सांसत बने और सब बदलाव चाहते हैं पिछले दस सालों में महेश सर्मा ने यहां के लोगों के लिए या छेतर के लिए किसी भी परकार का कोई काम नहीं किया नराज की लोगों में बहुत ज़्यादा देखी जा रही है बसपा को लेके बहुत ज़्यादा उस्सा है मायवती का गड़ रहा है लोगों ने जम कर बोटिक अब कारे करता है बसपा करे जी जी कारे करता हूँ तो यह बताई किन मुद्दो को लेके Voting हुई है मुद्दो सिक्सा और चिकित्सा और जो बेंजी ने अपने सरकार में काम किये उन मुद्दो पर अब की बार Voting है बदलाव की उम्मीद है इस बार महेसर माजी देहाद से शहर में शहरी वोट कम पर्चेंटेज हुआ है इस वज़े से हुआ कि गर्मी की वज़े से शहरी वोटर लिकड़ा नहीं है इसलिए देहाद में अच्छी पर्चेंटेज बसपा को मिलती नजर आ रही है जो कारे करता है उनकी भाषा कमो बेश सब जगा एक जैसी ही है कारे करताओं को लग रहा है कि जो वोटिंग कम हुई है वो दूसरी पार्टी के लोग नहीं आये हैं लेकिन असल में जब नतीजे आएंगे तब समझ में आएगा कि ये जो वोटिंग कम हुई है उससे नुकसा किसको हुआ है तो एक बार जियोती मिश्रा के पास चलते हैं जियोती क्या माहौल है वहां अली गड़ मेरे जेवती के connection में कुछ इसू है, फिर से उनके पास चलेंगे, एक बार फिर से श्वेता का रूख करते हैं, श्वेता आपके पास कुछ और नए लोग दिख रहे हैं, क्या कह रहे हैं वो, वहां तो हलाकि पहली बार जब मैं आया था, जब तो वहां तो राम्मय माहुल दिख और मुझे लगता है कि बीजेपी के लोग ज्यादा है, वहां पे इसलिए खास तरह की बात हो रही है, फिर भी जड़ा मैं चाहूंगा कि लोगों से पूछिए कि इस वार किन मुद्दों को ले करके वोटिंग हुई, और थोड़ा वोटिंग कम जो हुई है, उसका नुकस को वोट नहीं दिया, हमने सिद्धे मोधी जी को वोट दिया, बताएं। हमारा जो यहां का संसद है गर्ग साब अतुल गर्ग वे जो हैं इतने एक टाइम उनके पार ही नहीं यहां पर एक दफ़ी नहीं आए हैं और और उनका एक मेरे वाट से बारा है आप लोग सीधे मोदी जी को वोट कर रहे हैं यहां के कैंडिडेट को कमल के भूट पर जी मैं मैं बताइए आप बताइए वोटिंग बहुत कम हो रही है जितना जितनी उम्मीद थी कि मद्दाता जादा निकले उतने निकल निकल नहीं रहे हैं इसका नुकसान किसको होता व सकते तो जदा अच्छी वोटिंग होती है जी थोड़ा टाइम और बढ़ा दिया जाता तो जो सीनियर सीटीजियंस हैं वह आकर और लंबे टाइम तक वोटिंग कर सकते थी ठीक है आपको क्या लगता है किसको मुक्सान पहुंचेगा मैं अपने अपने मेहमान का रुख कर लिए इसलिए आप साहिधिनेशवासनेजी से आप सहमत नहीं थे कि वह आपने कहा कि वहीं कुछ बचाने ही फिर भी आपको लगता है कि आपका फिट बैक सही है तो मैं क्या करूं लेकिन मुझे लगता है कि अगर गर्मी की की वजह से हैं जैसा कि अभी कुछ लोग कह रह किसी मुद्दे की वज़ा से है या लोगों को बहुत लोगों को लग रहा है कि यह 400 पार का जो नारा है वो ही सारा खेल कर देगा तो पता नहीं क्या मालूम नुकसान हो बीजेपी को कि इसमें कहीं कोई संदे नहीं है कि जब इस तरह का मोमेंटम क्रियेट होता है तो हम यह उम्मीद करते हैं कि कोई बहुत बड़ा वोट परसेंटेज हमें दिखेगा लेकिन इसका एक दूसरा पहलू भी है नरेंदर मोदी जब सिर्ण नीती में हैं उन्होंने एंटी पेंसी में बदल दिया